तो वहाँ से बाहर निकले जब राहुल गांधी राहुल गांधी ने आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग बात कही। राहुल गांधी ने याद किया सिद्धू मूसेवाला, पंजाब के एक लोक गायक थे, उनकी हत्या हो गई थी। कि सिद्धू मूसेवाला का गाना याद है ना 295 295 क्या होता है मैं आपको बताता हूं अभी। उन्होंने कहा वो गाना याद कीजिए 295, वही होगा 4 जून को। राहुल गांधी की बात सुनिए आप।
295, 295, 295, 295, 295, 295, 295, 295.
एक तो बड़े एग्जैक्ट नंबर पर सब सारे लोग हैं इंडिया गठबंधन के 295। वो 295 सिद्धू सिद्धू मूसेवाला का जो जिक्र उन्होंने किया इस बयान में नहीं था। वो <clears throat> 295 सर धारा होती है दो समुदायों को लड़ाने वाली आईपीसी की।
ओ
<laughs> यस, तो वो सिद्धू मूसेवाला ने उस वक्त गाना बनाया था 295 पे, आईपीसी आईपीसी 295 पे, लेकिन वो कह रहे हैं कि अब 295 हमको आएगा। और congress
नहीं, राहुल गांधी ने सिद्धू मूसेवाला के गाने का भी जिक्र किया कि वो हम कर रहे हैं।
मुझे ही बताया गया कि उन्होंने जिक्र किया ऐसा।
अच्छा।
हम्म बहरहाल हर्षवर्धन जी भाई, उनको कहां से दिखाई दे रहा है 295, कहां से मुमकिन है उनका?
नहीं, मुझे लगता है कि थोड़ा सा आ, अब हम लोग अन्याय कर रहे हैं।
हम
हम सब मीडिया के लोग, हम तो मतलब मीडिया की ही बात करेंगे, नेता लोग अपना जाने। देखिए, जहां पर congress पार्टी और विपक्षी दल खड़े हैं, उनके पास और कोई रास्ता है क्या? आखिर वो क्या बात करें? कोई नंबर तो उनको बात करनी पड़ेगी। जिस विपक्षी गठजोड़ को तीन चरण के चुनाव बीतते तक ये नहीं समझ में आया कि उनकी सीटें कहां से और कितनी आ रही हैं, जिस विपक्षी गठजोड़ को उत्तर प्रदेश जैसे देश के सबसे बड़े राज्य में चुनाव एकदम सर पे आ गया, तब तक उनको ये नहीं समझ में आया कि भैया कौन सीट पे कौन लड़ सकता है। जिस विपक्षी गठजोड़ के सबसे बड़े नेता राहुल गांधी को नामांकन की आखिरी तारीख से एक दिन पहले समझ में आया कि ना ना रायबरेली चले जाना चाहिए, उनसे आप उम्मीद कर रहे हैं कि वो बता पाए कि क्या कर पाएंगे। इतना किंग कर्तव्य विमूढ़, इतना निकृष्ट विपक्ष मेरे ध्यान में नहीं। संजीव जी बहुत लंबे अरसे से चुनाव देख रहे हैं, हम लोग तो उनसे बहुत कम समय से देख रहे हैं। ये लोग मजाक कर रहे थे। चार जून को परिणाम आएंगे तो बहुत कुछ तय होगा, हो सकता है कि हम कुछ गलत निकले, हो सकता है कोई और कुछ गलत निकले, हो सकता है, लेकिन इन लोगों की जो पूरी राजनीतिक, जिसको कहते हैं ना कि एक राजनीतिक क्रियाशीलता होती है, वो थी ही नहीं।
हम्म
आप सोचिए, जब इस विपक्षी गठजोड़ को तय करना था कि अच्छा चलो हम सब साथ मिलकर लड़ेंगे, तो एक राहुल गांधी आते हैं व्हाइट टी शर्ट पहन के और कहते हैं कि हम अकेले भारत जोड़ो न्याय यात्रा करेंगे। उसके बाद वो कहते हैं कि ऐसा है भाई, हम गठजोड़ बना रहे हैं, हम congress पार्टी, तो एक काम करो तुम लोग कहीं कहीं आके मिल जाओ। यानी जहां हम मंच लगाएंगे, जहां राहुल गांधी को महान बनाएंगे, वहां तुम बीच में आओ और खड़े हो जाओ, हाथ उठा के ऐसे फोटो खिंचा लेंगे, जो हर जगह होता है।
तो अगर आप एक साथ खड़े नहीं हो सकते, एक साथ बात नहीं कर सकते, दो ऐसे गठजोड़ की पार्टियां जो एक जगह लड़ रही हैं, एक जगह प्रेम कर रही हैं, उसका परिणाम क्या होना था? उसका परिणाम यही होना था। और 295 का आंकड़ा उन्होंने ऐसा सोच के क्यों दिया है?
हम्म।
2004 की बड़ी बात होती है तो 2004 में एक सौ सैंतीस और 142 ही रह गया था। ऐसा नहीं था कि कोई भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में बहुत अंतर था। और 2004 वाली भारतीय जनता पार्टी कोई दो सौ बयासी और 303 पर खड़ी पार्टी नहीं थी। 2004 में nda गठजोड़ कोई तीन सौ तिरपन वाली पार्टी नहीं थी। <coughs> तो पहले ये फर्क समझना चाहिए, देश में 10 साल में राजनीतिक मना स्थिति में क्या परिवर्तन आया, अगर आप उसको समझ लेंगे तब आपको समझ में आएगा कि विपक्ष अभी भी 4 जून तक के लिए दिल को बहलाने को गाली भी एक ख्याल अच्छा है, बस उसी के नंबर है।
आपने शब्द इस्तेमाल किए किंग कर्तव्य विमूढ़ और निकृष्ट विपक्ष, आपने ऐसा नहीं देखा, विपक्ष ने जैसे कुछ किया नहीं। आप Exit Poll की बात निकली, 2004 की तुलना निकली। अब जरा पहले Exit Poll को ये समझ लीजिए। अब मैं अपना नहीं बाकी सारे Exit Poll पढ़ रहा हूं, नाम नहीं पढ़ रहा हूं, समझ आएगा। तीन सौ एक इकसठ से चार सौ एक एक ने दिया, तीन सौ तिरपन से तीन सौ तिरासी एक ने दिया, दो सौ इक्यासी से साढ़े तीन सौ एक ने दिया, एक ने एग्जैक्ट तीन सौ इकहत्तर दिया, एक ने तीन सौ इकहत्तर से चार सौ एक यानी हमने दिया, एक ने तीन सौ बासठ से तीन सौ बानवे दिया, एक ने चार सौ दिया, एक ने तीन सौ बयालीस से तीन सौ अठहत्तर दिया, एक ने तीन सौ तिरपन से तीन सौ अड़सठ दिया, एक ने तीन सौ उनसठ दिया, एक ने तीन सौ अट्ठावन दिया, एक ने तीन सौ बयालीस दिया। सारे Exit Poll एक दिशा में है संजीव जी, ये सारे सारे Exit Poll आपकी स्क्रीन पर भी आ गए हैं, सारे Exit Poll. अब या तो यही सही हो जो संजय सिंह ने कहा कि वे पहले लिख लिए गए थे, चैनल को कहा है आज चलाना, ठीक है, तो ऐसा होता तो मुझे भी पता होता, ठीक, ऐसा तो नहीं है। दूसरी बात, सारे Exit Poll गलत हो जाए, सारे के सारे गलत हो जाए, कि देश में कुछ चल रहा था ऐसा साढ़े तीन सौ वाला माहौल, चार सौ वाला माहौल, सबने और मतलब कोई माहौल नहीं था, सब चैनल ने पता नहीं क्या किससे जाके बात कर ली, सिर्फ लाभार्थियों से जाकर के बात कर ली और किससे बात की नहीं, वरना और क्या तीसरी सूरत है।
किसी को समझ नहीं आया,
इसमें सिर्फ एक बात है कि मुझे ये भी एक भी चुनाव नहीं ध्यान आ रहा जिसमें सारे एग्जिट पोल्स एक तरफा थे। अगर हम पिछले उदाहरण देखें, चाहे वो 2004, 2009, 2014, मतलब डायरेक्शन एक तरफा हो सकता है, लेकिन नंबर्स में सारे एग्जिट पोल्स, सारे Exit Polls पहली बार इतने एक जैसे दिख रहे हैं।
नंबर्स भी एक जैसे हैं, एग्जैक्टली
You know, ये भी एक सरप्राइजिंग बात है, क्योंकि सब जनों ने अपनी अपनी विधि से Exit Poll किए और हमेशा करते आए होंगे, पिछले चुनाव में, उसके पिछले चुनाव में, उसके पिछले चुनाव में, उसके पिछले चुनाव में, लेकिन कभी ऐसी समानता नहीं दिखी आखिरी आंकड़े में कि 10-20 के फर्क। तो मतलब इस बार अगर ये आंकड़े रहते हैं तो सारे Exit Poll सही होंगे। हमेशा क्या होता है, कोई Exit Poll सही होते हैं, कोई गलत होते हैं। ये पहला अवसर होगा अगर ये Exit Poll सही निकलते हैं कि सारे ही सही होंगे, कोई भी गलत नहीं निकलेगा,
मैं बता दूं।
ठीक बात है।
है ना। तो ये भी एक नई बात है। मैं इसको इसमें अर्थ देखने का प्रयास नहीं कर रहा, लेकिन
और नहीं, और दूसरी इसी की इसी का उल्टा सबको गलत होना पड़ेगा अगर कुछ और हो रहा है तो।
उससे तो कोई विशेष आज के माहौल में फर्क नहीं पड़ता <laughs> कि सब गलत हो जाए या सब सही हो जाए। मैं तो सिर्फ उस तथ्य की बात कर रहा हूं कि ये मैं पहली बार देख रहा हूं कि सारे एग्जिट पोल्स साढ़े तीन सौ के ऊपर ही हैं रफली, है ना।
हम्म
तो सारे exit poll साढ़े तीन सौ और चार सौ के बीच में है। तो मैं तो सारे एग्जिट पोलस्टर्स को मानता हूं कि बहुत ही प्रोफेशनल लोग हैं, पेशेवर संस्थाएं, उनका सबका ट्रैक रिकॉर्ड है। लेकिन ये बात थोड़ी अजीब सी तो है क्योंकि कोई भी Exit Poll अलग दिशा में नहीं जा रहा, तो इतनी कंसिस्टेंसी भी एक आ, गौर करने लायक बात है बस, है ना।
हम्म
इसके अंदर कोई और डीपर
सौरभ जी एक नहीं नहीं
सौरभ जी मैं जवाब दे दूं।
डीपर मीनिंग की बात
सौरभ
आप जवाब दीजिए, एक मैं तथ्य बता दूं सौरभ जी, एक
नहीं है, है ना।
मैं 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 संजय मैं संजय सिंह का पढ़ दूं जरा बस एक रिएक्शन आप पढ़ दीजिए।
तथ्य, एक एक तथ्य भर,
सारे Exit Poll फर्जी हैं, जाहिर है ये दर्शाए गए आंकड़े संभव नहीं है, ये बात तो सर्वे एजेंसी भी जानती है। सबसे सबसे अजीब बात यह कि सर्वेक्षण प्रत्येक राज्य के लिए लगभग समान नंबर दे रहे हैं।
नहीं, ये दूसरी इंटरेस्टिंग, मैं संजय सिंह से सहमत नहीं हूं। दूसरी इंटरेस्टिंग बात यह है कि आखिरी आंकड़ा तो लगभग सब एग्जिट पोल्स का एक जैसा है, लेकिन बीच में वेरिएशन है।
हाँ,
किसी ने किसी स्टेट में थोड़े कम ज्यादा किए, किसी ने किसी अलग स्टेट में।
ठीक बात,
तो मतलब पहली नजर से देखें तो कुछ अलग अलग भी दिखेंगे अगर आप बहुत उसको बारीकी से देखेंगे, लेकिन घूम फिर के
अच्छा,
एक
एंड रिजल्ट वही निकल रहा है।
हाँ,
अब इसके अंदर इसका क्या कारण हो सकता है, क्योंकि मैं ऑनेस्टली, और मैं टंग इन चीक नहीं बोल रहा, मैं ऑनेस्टली सब पोलस्टर्स को बाय एंड लार्ज ऐसा नहीं मानता कि वो कोई भगवान के भेजे हुए मैसेंजर है, लेकिन लेकिन मैं ये जानता हूं ज़्यादातर लोगों को, पर्सनली भी उनसे मुलाकात है, कि वो प्रोफेशनल लोग हैं, है ना।
और आप बहुत से लोगों को जानते भी होंगे भाई, पर्सनली भी आप जानते होंगे। हाँ, यस,
तो ये, लेकिन ये बात मेरे गले नहीं उतर रही, और इसलिए भी गले नहीं उतर रही कि मेरा मानना भी नहीं है, मैं इन नंबरों से सहमत भी नहीं हूं।
अच्छा ठीक, ऑल राइट, ठीक है। एक छोटी टिप्पणी मैं फिर सुनवाता हूं बयान।
ठीक है, बस एक एक बस एक चूंकि तथ्य के तौर पर, चूंकि संयोग से कल जब मैं रात में बैठा तो मैंने 2004, 2009, 2014 और 2019 उनके जो एग्जिट पोल्स हैं उनका जो मीडियन आता है, उनका जो मीन आता है, औसत आता है, वो हमने देखा। 2004 को छोड़कर 9, 14 और 19 एक दिशा में थे, जो उस वक्त उन्होंने कहा एकदम वही हुआ। और एग्जिट पोल्स में नंबर्स में अलग अलग थे, उनके औसत की हम बात करते हैं।
डायरेक्शन एक थी,
जैसे अगर हम इसके इन, इन जो 11, 12, 13 जो भी सर्वे एजेंसियां हैं जिन्होंने किया, जब हम आगे बात करेंगे तो इन सभी का एक कहीं औसत लेके आएंगे। जब औसत लेके आएंगे तो उस नंबर पर बात करेंगे तो हम तब बात करेंगे साढ़े तीन सौ पार। अगर साढ़े तीन सौ के इर्द गिर्द चार तारीख को आंकड़ा आएगा तो Exit Poll दुरुस्त है। उसके कहीं बहुत ज्यादा फर्क हुआ तो बात है। नौ, चौदह और उन्नीस मैं तथ्य के तौर पर बता रहा हूं कि उन सारे एग्जिट पोल्स का जो औसत था एकदम ठीक दिशा में था। और उसमें एक और बात थी जो विशेषकर चौदह और उन्नीस में हुई, चौदह और उन्नीस में जो हायर साइड पे था यानी bjp nda, जो बीजे nda के लिए प्रोजेक्शन था वो bjp ने अचीव कर लिया। दो सौ अस्सी कहा, दो सौ बयासी हो गया।
सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं।
तीन सौ nda के लिए कहा, तीन सौ तीन bjp ने अचीव किया। ये मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं। बाकी ठीक बात है कि सर्वे तो अलग अलग समय पर अलग होते रहे।
2019 में जो बाय एंड लार्ज जो नंबर्स दिए थे एग्जिट पोल्स ने, bjp ने उससे ज्यादा नंबर हासिल किए।
अब आप, मैं नहीं कह सकता कि इस बार ऐसा ही होगा या उल्टा होगा या ऐसा ही होगा, ये कोई कुछ नहीं बता सकता।
नहीं, ये तो खैर कोई नहीं बता सकता, ये तो चार को तय होगा।
नहीं, वेव इलेक्शन में वैसे पता भी नहीं होता, नंबर बहुत ज्यादा आ सकते हैं, इससे भी ज्यादा आ सकते हैं और संभव है कि इससे
ये बात भी सही है।
But it is it is clear ये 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 वेव इलेक्शन है भाई, साढ़े तीन सौ तो वेव इलेक्शन ही है ना।
पीछे। बिल्कुल वेव है, कैसे वेव नहीं, बिल्कुल वेव है।
देखिए, जब मैं आपसे कहानी कुर्सी की मैं साइलेंट वेव कहता था
280, 280 जब क्रॉस किया तो सब
तो मैं ढूंढता
तो
वेव इलेक्शन,
था कहाँ है।
कई लोग नीचे जो है लिखते थे कि ये साइलेंट वेव बोल रहे हैं, साइलेंट भी है वेव भी है, दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी हैं।
ठीक है। इतने ब...
अच्छा, राहुल गांधी जी का पूरा बयान भी आ गया, संजय सिंह साहब को भी सुनना चाहिए आपको आज, फिर आगे बात करेंगे।
Exit poll एक नहीं अनेक बार गलत साबित हुए हैं इस देश के अंदर। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, 2004 में जब इंडिया साइनिंग का नारा दिया था bjp वालों ने, कितना हल्ला मचाया था पूरे देश में। हार गई bjp, बुरी तरीके से हार गई। आ, मुझे लगता है कि आ, 4 जून का इंतजार करना चाहिए और ये एक माइंड गेम bjp खेल रही है इस देश के लोगों के साथ। और आ, मतगणना में कहीं कोई भ्रमित ना हो, अपनी मतगणना अच्छे से कराए, ये जिम्मेदारी राजनीतिक पार्टियों को उठानी होगी। अंतिम वोट गिने जाने तक आप मतगणना केंद्र पर मौजूद रहिए और बाहर आपके समर्थक होने चाहिए।
इसका नाम exit poll नहीं है, इसका नाम मोदी मीडिया पोल है। ये मोदी जी का पोल है, फैंटेसी पोल है उनका। Thank you.
सीटें आ रही हैं आपके हिसाब से?
सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग सुना आपने? 295, 295।
ये मोदी जी का पोल है, मोदी जी का पोल है और सिद्धू मूसेवाला का गाना है 295। भाई मोदी जी ने पोल कराया था तो फिर सभी को कहते भाई 400 पार ही दिखाना। मोदी जी क्यों 400 से चूकते? कोई, कोई दे रहा है साढ़े तीन सौ, कोई चार सौ अड़सठ फुट दे रहा है। हम दो चैनल, दो चैनल ने दिया है 401। भाई ऐसा भी नहीं कि दो ही चैनलों से उनका कोई बहुत प्रेम हो या बाकियों से दुश्मनी हो। मतलब आप इस वक्त कुछ भी कह दीजिए, चुनाव तो ऐसा ही हुआ कि अब आप कुछ भी कह दीजिए। राहुल गांधी ने तो खैर अपना मूड ये बना के रखा ही हुआ है। राहुल जी बहरहाल 295 विपक्ष का नंबर है, राहुल गांधी ने कहा, साफ कह दिया मोदी का पोल है।
सौरभ जी, एक, एक स्टेटमेंट जरा मैं दे दूं, जैसे कह रहे थे, देखिए 2019 में मैं कर रहा था, उससे पहले 2014 में भी कर रहे, 2019 में सारे जो प्रिडिक्शन हुए वो 300 पार दिखाया था, सारे प्रिडिक्शन, सिर्फ एक सी वोटर का छोड़ के सभी ने बताया था कि bjp 300 के आसपास आ रही है, हम लोग सभी ने बताया था। 2004 वाला जहां तक कहानी है, देखिए 2004 में किसी ने भी ये नहीं कहा था कि क्लीन स्वीप bjp कर रही है या कांग्रेस कर रही है। गलती बस वहां से वही हुई कि bjp की जो हवा थी उसके वजह से, हम लोग तो थे नहीं वहां, मैं तो खुद पढ़ाई कर रहा था उस टाइम, तो जिन लोगों ने किया था उन्हीं लोग अभी आजकल वही प्रिडिक्शन, जिन लोगों ने उस टाइम वो प्रिडिक्ट किया था कि bjp की सरकार आ रही, वही लोग आजकल वही बोले कि bjp के 200 सीट आ रही है।
नहीं, अभी का अभी का कोई पोलस्टर, अभी के कोई पोलस्टर 2004 में नहीं थे। 2004 में एजी नीलसन था, आ, मार्क थी
हाँ, इसी
सी वोटर था,
और आ, शायद सी वोटर
सी वोटर था।
मैं बता देता
था।
योगेंद्र, योगेंद्र यादव थे ना, योगेंद्र यादव, मैं वही वही चर्चा कर रहा था।
हूं आपको, अभी बताता हूं।
जिन लोगों ने उस टाइम वो प्रिडिक्शन की थी वही लोग अभी कंजर्वेटिव बने घूम पड़े, 200 कोई 200 220 ऐसे बता रहे। और उन लोगों का जब देखेंगे भारत के कालखंड में आप देखेंगे जो प्रिडिक्शन, जो चुनावी प्रिडिक्शन का सबसे खराब दौर था 2004 से 2014 तक, वही खराब दौर है जिसमें ये लोग ज्यादा एक्टिव थे।
देखिए 2000 2004 के अंदर एक ने कहा था दो सौ अड़सठ bjp प्लस आएगी, एक ने कहा था दो सौ सड़सठ आएगी, एक ने कहा था दो आएगी, एक ने कहा था 245 से पैंसठ आएगी। नहीं हुआ था ऐसा, हम सब जानते हैं।
250 के आसपास सभी ने लगभग
हाँ, ये nda को इतना नंबर आएगा ये बताया था।
nda को इतना नंबर आएगा।
हाँ, लेकिन उसमें दो दो पोल कम से कम ऐसे थे जो जिन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि वाजपेयी हारेंगे भी। जो संजीव जी ने कहा इस बार ऐसा नहीं है, सारे एग्जिट पोल्स एक दिशा में जा रहे हैं। बहरहाल
देखिए
एक दिशा में नहीं, एक अंक तक पहुंच रहे हैं, एक नंबर तक पहुंच रहे हैं, एक डिसाइसिव नंबर तक पहुंच रहे हैं।
400 तो सब नहीं पहुंच रहे हैं सर, 350 350 के ऊपर है nda के लिए, 350 प्लस, मतलब bjp
मतलब हाँ, डायरेक्शन सेम होना और रफली नंबर सेम होने में
bjp 300
नहीं नहीं, दो
मुझे इंटरेस्ट नहीं, ये तो है।
प्लस, ये यूनिफॉर्म, ये
दो पोल्स
थ्री थ्री फिफ्टी प्लस।
यूनिफॉर्मली सब लोग बोल रहे हैं।
सौरभ, दो पोल्स ऐसे भी हैं जो बिलो 300 हैं।
हम्म।
ज्यादातर पोल जो है वो 340 से 370 हैं। तीन पोल्स ऐसे हैं जो 390 और दो पोल्स ऐसे हैं जो 401
एक बार ठीक ब्रेक लेना पड़ेगा राहुल जी।
देखिए ये बात सही है कि ऐसा बहुत सारे पोल्स इस बार जो हैं वो बात कर रहे हैं कि bjp को बहुत अच्छा बढ़त है या nda को बहुत बड़ी बढ़त है, लेकिन इस बार भी ऐसे पोल्स हैं जो कि बात कर रहे हैं कि 272 या फिर जैसे मैं देख रहा हूँ 281 तक कुछ लोग प्रेडिक्ट कर रहे हैं,
गया है।
nda ओके
nda 281 तक प्रेडिक्ट कर रहे हैं या फिर 342 तक प्रेडिक्ट कर रहे हैं, तो कई पोल्स उसको कम भी प्रेडिक्ट कर रहे हैं nda के लिए, तो ऐसा नहीं है।
हम्म
लेकिन हाँ, ये बात सही है कि 2004 में जो पोल हुआ था वो पूरी तरह से पलट गया था, ये बात आप कह सकते हैं। लेकिन 2009 में जिस तरह का प्रेडिक्शन हुआ था वो ये था कि जैसे अभी भी हुआ 2014 में हुआ, जो आपने प्रेडिक्ट किया उससे ज़्यादा उस पार्टी को वोट आए और सीटें आई।
हम्म
और 2000 अगर आप चार की, अगर नौ की भी बात करेंगे तो जो डायरेक्शन था उसमें ज़्यादा सीटें ज़रूर आई, लेकिन डायरेक्शन वही रहा।
हम्म
तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा पोल्स बहुत ख़राब हो जाते हैं या बहुत गलत हो जाते हैं, एक आध बार कई बार होता है जब बिल्कुल ही हवा बिल्कुल चेंज हो जाती है, लेकिन इस वक्त ऐसा बिल्कुल नहीं है कि पूरी तरह कोई हवा चल रही हो जो बह गई हो, मतलब किसी के अगेंस्ट चल रही हो पूरी तरह से। ठीक है, nda क्योंकि बहुत अच्छा चुनाव लड़ रहा है, bjp में प्रधानमंत्री जैसा नेता है नरेंद्र मोदी जैसा, तो इससे ये लगता है कि ज़्यादातर लोग जो हैं उनको पसंद करते हैं। और नेशनल और रीजनल चुनाव, या ये मैं कहूँ कि Lok Sabha और विधानसभा चुनावों में,
भाई ये बात तो आप सभी लोगों ने कही ना कि इस चुनाव में ग्राउंड पर जाकर ये कहीं नहीं दिखाई देता कि मोदी से कोई बहुत ज्यादा नाराजगी है या मोदी अनपॉपुलर हो गया है, ये तो नहीं, आप किसी ने नहीं बोला है।
और दूसरा ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इस इन चुनावों में भी आपको विधानसभा और Lok Sabha चुनाव में अलग-अलग नतीजे भी देखने को मिलते हैं।
राइट, ठीक।